जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं MTTV INDIA. राजस्थान में चल रही सियासी जंग ऑडियो वायरल होने से शुरू होकर अदालत तक पहुंच गई है और अब इस मामले में शुक्रवार को राजस्थान का अब तक का सबसे बड़ा सियासी संग्राम हाई कोर्ट में देखा गया।
TSN senior secondary school Lohagal Ajmer. Corona काल में अब पाएं एनुअल फीस पर छह हजार रुपए की छूट। टोटल फीस अठारह हजार रुपए। For classes 11 science commerce art, no admission fee, no lab fee, free activity.
शुक्रवार को सचिन पायलट गुट की ओर से दायर की गई याचिका पर राजस्थान हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। अदालत में दोनों पक्षों की ओर से सुनवाई की गई, जिसके बाद हाईकोर्ट ने सोमवार सुबह 10 बजे तक के लिए सुनवाई को टाल दिया है। साथ ही न्यायालय ने 21 जुलाई तक विधानसभा अध्यक्ष की कोई भी कार्यवाही पर रोक लगा दी है। शुक्रवार को सचिन पायलट खेमे की संशोधित याचिका पर सुनवाई मुख्य न्यायाधीश इंद्रजीत मोहंती और जस्टिस प्रकाश गुप्ता की खंडपीठ में हुई। याचिका में संविधान की 10वीं सूची के आधार पर दिए गए नोटिस को चुनौती दी गई। आपको बता दें कि इस प्रावधान के तहत अगर कोई विधायक अपनी मर्जी से उस पार्टी की सदस्यता छोड़ता है जिसका वह प्रतिनिधि बनकर विधानसभा पहुंचा है, तो वह सदन की सदस्यता के लिए अयोग्य हो जाता है। और इसी पर पायलट खेमे के वकील हरीश साल्वे ने कोर्ट में अपनी दलील में स्पीकर के आदेश पर सवाल उठाए हैं। वकील हरीश साल्वे ने कहा कि इस मामले में 10वीं अनुसूची का उल्लंघन नहीं हुआ है। उन्होंने स्पीकर को कोर्ट में बुलाने की भी मांग की है। इसके साथ ही उन्होंने अदालत में पैरवी करते हुए कहा कि पायलट गुट ने दल बदल कानून का उल्लंघन नहीं किया है। वहीं पायलट खेमे की दलील है कि पार्टी का व्हिप सिर्फ तभी लागू होता है जब विधानसभा का सत्र चल रहा हो। वहीं सचिन पायलट ने अदालत को बताया कि जब आवाज उठा रहा हूं तो यह हमारे फ्रीडम ऑफ स्पीच का पार्ट है जो आर्टिकल 19 के तहत मुझे मिला है। वहीं दूसरी ओर विधानसभा स्पीकर की तरफ से कांग्रेस नेता और वकील अभिषेक मनु सिंघवी इस मामले में कोर्ट की पैरवी कर रहे हैं। कोर्ट में उन्होंने कहा कि स्पीकर के नोटिस पर कोर्ट हस्तक्षेप नहीं कर सकता। साथ ही सिंघवी ने कहा कि स्पीकर के नोटिस को लेकर जो याचिका दी गई है वह प्रीमेच्योर है, वो अपनी बात स्पीकर के सामने रख सकते हैं। इसके बाद डिवीजन बेंच ने इस मामले की सुनवाई सोमवार 20 जुलाई तक के लिए टाल दी है। साथ ही कोर्ट ने स्पीकर को निर्देश दिया है कि वो अयोग्यता के नोटिस पर मंगलवार 21 जुलाई शाम 5 बजे तक कोई फैसला न ले। इस तरह से पायलट खेमे मंगलवार तक के लिए राहत मिल गई है और तब तक उनकी सदस्यता बची रहेगी। इसके साथ ही मामले में सरकारी मुख्य सचेतक भी पार्टी बने हैं, उन्हें भी कोर्ट ने शनिवार को सुबह तक जवाब पेश करने का वक्त दिया है। मुख्य सचेतक महेश जोशी की ओर से पैरवी कर रहे अधिवक्ता एन के मालू ने बताया कि हाईकोर्ट ने शनिवार तक का समय दिया है।